तो गाई स्वागत अपका हमारे अपने यूट्यूब चैनल में आज मैं आपको बताने वाला हूं सैनकाल के फिमी और ये नॉक आन माई डोर का एपीसोड नमबर 26 तो चलिए शुरू करते हैं लास्ट एपीसोड में मैंने बताता कि एदा सिरकान के साथ अपने घर आती है और फिर उसकी तीनों दोस्त एदा को सिरकान से पूछने के लिए बोलती है कि सिरकान ने सेलीन के साथ होटल में क्या कर रहा था और फिर एदा सिरकान से पूछने के लिए बालकानी में आती है अ आपको और पिर आप एच्छ रिप्लाय करिए उसका और उन्हों ने आपको आज सेलीन के साथ होटल में देखा था इसलिए उन्हें शक हो रहा है आपके उपर आपकी आप उसके साथ है लगे हुए है यदा को मिसस चाती है कि मेरे दोस्त चाहती है कि मां तुम depths में चोड़ शॉड़ा दे रहे हो तो फिर सिर्कान को इसमें मैं क्या कर सकता हूँ पिर अदा उनका काल कार्ण दिटीर है फिर उनका काल कार्ट को दिखा जाता है पिर अधा सिर्कान को बोलती है कि आप जानते है कि हमारी नकली सगाई के बारे में सबसे अच्छी बात क्या है पिर सिर्कान पूछ रहा है तो फिर अधा बताती है आप अपनी सास को फोन करें और वेस्ट हो जाएं सिरकान एदा के साथ बालकानी से अंदर आ जाती है और फिर अपनी दोस्तों को बोलती है कि सिरकान और सेलीन वहाँ पर सही योग से मिले बोलती है सिरकान मुझे यह सब बताने ही वाला था लेकिन मैंने फोन नहीं उठाया क्यों कि मैं आफिस के वर्क में थोड़ा बीजी थी फिर बोलती है कि सेलीन को वह अपने साथ खाने के लिए पूछ रहा था लेकिन यह सब माइने नहीं रखता और फिर बोलती है कि यह सब मैं आपको बाद में विस्तार में बताऊंगी और फिर वहाँ से चली जाती है एदा के जाने के पाद है मैं आपको समय से अधी क्या मिला है मुझे लगता है कि आपके पास समय होगा एधा वहां आते हैं और फिर निकाल कर लेकर जाती है ऐदा की तीनों दोस्त का आपस में बात कर के बूल रहा था और उसने धोखा नहीं दिया तो फिर एधा की दोस्त मैलो बोलती है कि हमें इस चीज का भी कोई एक्सिपीरियंस नहीं है शायद वह सची बोल रहा था उसने एदा को कोई धोखा नहीं दिया और फिर सिरकान और एदा को दिखाया जाता है जो कि डॉक्टर के पास गए वे थे डॉक्टर जिसका नाम काश था वह एदा को बदाते हैं कि बहुत अधिक तैनाव के कारण आपके शरीर से कर जाता है तैनाव दूर करने के लिए मैं सबसे दर्श वयाम की सिफारिश कर सकती हूं उसे बोलती है कि वास्ता में मैं बिलकुल भी तनाव पूर्ण व्यक्ति नहीं हूं मेरा तत्काल है मैं एक पल के लिए आता है और फिर एक पल में छोड़ देता है सिरकान और डॉक्टर के वीच में रुकर बोलता है देखिए आप कोई करेंगे जो कि आपको यह डॉक्टर बोलेंगी करने सिरकान को चुपकर आते हुए आता बोलती है कि हम सभी जानते है कि आप असली बीमार व्यक्ति सिरकान बोलता है ना मुझे लगता है कि आप सिरकान पर एक नजर डालता है सिरकान मन मन में बोलता है कि यह फिर से श तर्चा कर चुके हैं आपके लिए भी आराम करना अच्छा होगा फिर जल्द ठीक हो जाओ एदा बोलकर डॉक्टर वहां से चली आती है एदा और सिरकान के बीच कुछ सकहा सुनी होती है पिर एदा बोलती है मुझे तैरना नहीं आएगा सिरकान बोलता आप अंडर बोलती है तुम तैरोगे फिर एदा बोलती है आप मुझे हैसा कुछ नहीं कर सकते हैं मैं चाहती है अगर मैं तैरना नहीं चाहती तो इसका मतलब यह है कि मैं नहीं करूंगी इसके लावा आपने खूद के तनाओं का हल खोजें मैं बिल्कुल ठीक हूँ सिरकान एदा को तो छहार दिलता है कि यदि हाव को मैं यार दिलाओं तो हम een अनुबंध हमें है यह कहता है कि जो तुम चाहरोगे वही होगा तैरोगी तो फिर एदा बोलती है नहीं नहीं मैं नहीं सिखा रही है दिन में कोई समुदर नहीं था, जब मैं बच्ची थी, तो मैं नहीं गई, मैं क्या करो? फिर सिर्कान बोलता है, ठीक है, कोई रिकत नहीं है, सिर्कान बोलता है, वैसे भी हम यहाँ प्रैक्टिस कर सकते हैं, यहाँ पे एक पूल है, बोलता है, मैं इतनी दिल जस्पी क्यों है, पिर अच्छा नहीं होगा कि मेरी मंगेतर को तारना नहीं आता, फिर सिर्कान से अदा पुछते हैं कि हम आइंटीलिया जा रहे हैं, लेकिन आप मुझे अब बता रहे हैं, पिर जादा बोलता है, मैं नहीं जाओंगी, पिर अच्छा, मैं आपको फिर से याद दिलाता हूँ कि हमें कनुबंध में हाँ, वह करता है कि जो तुम चाहोगे, मैं वह ही करूँगी, कुछ सा होकर बोलती है, यह सेलीन आपके पास कब लोटेगी, सेलीन की बात करें, तो वे बधाय देने के लिए कल हमारे पास आएगी, पुछती है, कैसे आ रहा है, आपका क्या मतलब है कि वे कल आ रहा है, आपने अभी अभी बात की और कहा कि मत आओ, कुछ को कहो और क्या यह सब ऐसे कैसे हो गया, फिर फेरिट और सलीन के आने की बात सुनकर टेंशन में आते हैं, फिर सिरिकानों से बलता है, चिंता की कोई बात नहीं है, आपकल सुबह तक तर ना सीख जाएंगी, तब ही अदा का फोन बचता है, और फिर सिरिकान को बलते है, सुन दर आपकी म मां फिर से आपकी मां का कॉल आ रहा है, सिरिकानों बलता है कि मुझे लगता है कि मेरी मां तुम से प्यार करती है, हाँ उसे यह बहुत पसंद है प्यार से, तुम लोग मां और बेटें लोगों को पागल कर दोगे, बात है कि आप मेरे असलियों मंगेतर नहीं है, जादा सिरिकान बलता है, उन्हें नमस्ते जरूर कहना तो फिर आदा बलती है, मैं जरूर कहूंगी, तभी आदा सिरिकान के घार आती है, और फिर सामने से सिरिकान की मां आ रही होती है, तो फिर आदा बलती है, मैं भी आपके पास ही आ रही थी, लगतार मुझे दून रहे है, य सरकान start अ सुन्दर लड़कात पर सब क्रेजा करें और गैसा नाराज थी मैंने अ Québec स्रौन की मेवाई आच्छा तो यह सब कुछ खियल का हिस्सा मेरे विपरीज पडोसी नहीं होंगे बोलती है शुक्रिया मैं आपके विप्रीद पर उसी नहीं बनूँगी तक आवश्यक नहों मैं आपके पुद्र को नहीं देख सकती उमीद है कि सेरीन जलते जलते फेरी जोड़ी देगा और खेल खत्म हो जाएगा यह सब सुनकर सिरीकान कीमा बहुत खोश राती है और फिर बोलती है तुम मेरी आखो के प्रती इतनी सहानभूती रखते हो तुम्हें पता है हाँ से बताती है एक चुट की बहर फिर एदा हमसे बोलती है आप कितनी सुन्दर हैं वैसे अब मैं जा रही हूँ अगर मैं वैस्त हूँ तो मैं वैस्त हूँ आप जानते हैं फिर एदा वहां से चली आती है फिर सिर्कान कीमा सेफी को बलती है मुझे आपकी हर हरकत के बारे में बताएं फिर वह अपने घर के अंदर चली आती है, फिर सिर्कान और रदा गाड़ी से सिर्कान के गाड़ी में एदा के घर पहुंचता है, फिर सिर्कान रदा को गाड़ी से उतार कर बलता हम इस तरह की कीछीज को कल हर कर सकते हैं, फिर रदा बलता है मुझे नहीं मालूम कल शानिव तो दुर्भागी से आप परिणाम भूपतेंगे। फिर अबलती है, मैं हर दिन आपके साथ गुजारने वाली किसी चीज के बारे में सोचती हूँ। अगर मैं आप ना तनाव दूर करने के लिए तैर ना सीख जाओंगी, तुम वही करोगे जो का मैं कहती हूँ। फिर शिर्कान बोलता है, याप परस पर सही होना चाहिए, तो आप सीधे हाँ नहीं कह सकते हैं। रहलती है नहीं, बिल्कुल नहीं। बोलती है, आप सुनिस्चित करने के लिए कल काम नहीं करने जा रहे हैं न। फिर तुम कहते हो, सैलीन लर आयेगा, हमें तइयारी करने की जरूथ है। फिर सिर्कान बोलता है, मैंने कहा, मैं वैसे नहीं जाओंगा। पहता बलती है अच्छा ठीक है फिर मिलते हैं फिर अपने घर के अंदर से लियाती है और सिरकान अपनी गारी से चला रहता है एदा अपनी चाची के पास आती है इसे विनके हाल के बारे में पुछती है तो बोलती है मैं ठीक हूँ अपना बता आधा के चाची फोटोव ग्राफ से दिकh रही होती ह। पुसमें अधा के बचपन की फोटोव दिखा जाती हैं उनके मॉम डाएध के साथ। फोटोग्राफ से एलेटेड हैए, वह अपने पास्ट के बारे में अपनी चाची से बात करती है। फिर फेरिट बोलता है मेरे पास वास तब में दिन में कुछ घंटे काम है लेकिन आप बहुत वैस्ट है अन्य था मैं आपके साथ हर पल बिताने के लिए तैयार हूँ अब मेरे साथ हर सेकेंड कैसे भी आना चाहेंगे और अपना काम कैसे आसान करेंगे सलीन से फैरिट पोच्छता है यह सब कैसे होगा तो फिर सलीन बोलती है अब हम परामर्श करेंगे आप मुझे बहुत साहज करते हैं हम एक दूसरे को भी देखते हैं फेरिट पूछता है क्या तुम सीरियस हो तुम यह करना चाहती हो मेरा मतलब मुझे बहुत पसंद आएगा लेकिन सिरकान उसके बाद फोल्डिंग को जला देगा फिर सेलीन बोलती है सब की चेंटा तो मत करो फिर सेलीन सिरकान की मा को कॉल करती है फिर वह अब सिरकान की पिता को कॉल देती है और फिर बोलती है कि सेलीन आपको ढूंड रही है सेलीन में सिरकान की पिता को बोलता है हलो अंकल अल पैक्टिकन सुबसंदे आप कैसे हैं तो सिरकान की पिता बोलता है मैं ठीक हूँ आप बताओ ठीक है ना तक रिसालीन बोलती है, आपके रास्ते पर जरसल मैंने आपको किसी चीज़ के लिए परिशान किया, हम अपने होल्डिंग के लिए एक सलाहकार की सिफारिश करना चाहते हैं, पिस सिर्कान के पीछा पूछते हैं किस से, और कौन है वह सलाहकार, तो फिर रिसालीन कि पिताई से मंजूरी देते हैं मतलब कि इसका मतलब है कि अब सेलीन के साथ फेरिट हर टाइम रहेगा कि वह उनका सलाकार है वैल आज का अपिसोड यहीं पर खत्म होता है अब देखेंगे कि अब जब सिरकान फेरिट को हमेशा सेलीन के साथ देखे तो इसे क्या होगा और अब देखेंगे क्या स्वेमिंग सीथ पाईगी कि नहीं और इसकी दोस्त लोगे का च्यार याफ से होता है जाब उन है फता सलयाफी इस लीन और सिरकान एक दूसरे के को करीब लाने के अब सिरकान से साथ मिल सर नासक कर रही है वैल बाइबाए गाई अगर आपने अभी च्रीक चेल डेजों को सब्सक्राइब नेगेश तो सब्सक्राअब कर दो लास्टे आपी अपीजोट्स नहीं नीघ देख्याए तक बडिनीबी प्ले़िस्ट में डिस्रेप्षाण चमनल करिगा मतलब डिस्क्रीप्षाण में ब्लेप्षा योर बाइबाई